योगी सरकार में महिलाओं की सुरच्चा के दावे किये जा रहे हैं लेकिन प्रदेश में महिलाएं तो क्या बच्चियां भी सुरच्चित नहीं रहे गई एक ऐसा ही मामला बेटी दिवश पर प्रकास में आया जहां एक चाचा ने अपने छेवर्सी बेटी समान नावालिक से दुरच्चार की घटना को अंजाम दे कर विछित मानसिक्ता का परचे दे दिया है और इससे भी ज़्यादा समसार बात यह है कि चार दिनों से बच्ची उसके परिजन राइबरेली जनपत के थानों के चक्कर काट रहे हैं परन्तु अभी तक बच्ची की चिकिसी परिछड तक नहीं हो पाया जानकारी के अनुसार राइबरेली के बदोखरे मानोटा को समसार करते हुए चाचा ने अपने छे वर्षी भतीजी के साथ दुराचार किया परन्तु अभी तक बच्ची चिकिसी परिछड के लिए अस्पताल के चकर काट रही है जानकारी के अनुसार बदोगर थाना छेतर में 15 वर्षी युवक ने रिष्टे में लगिपनी भतीजी के साथ इस घटना को अंजाम दिया परन्तु अभी तक बच्ची का चिकिसी परिछड नहीं किया गया पीडित परिवार ने जीला अस्पताल पहुझ कर फुना अधिकारियों से चिकिसी परिछड की बुहार लगाई है बेटी के साथ घटना की उसका उसके साथ प्रज़कार बद तब की है घटना खांड डर्ज़कं बचै लोगा तक जो इस्कटना कों आनती है पारिण आगेट मी कंता चंटानियों और यहां पर कहा यह है कि मैं वहियाए भी थाने पर आप यहां पर क्या हाए जो ग्रणग जान लोग थे जो जो फर जो बच्ची माने आई anda तो आजी एड़िया है के साथ में चली गई है वह मुझे और ह Such a should मैं से ले गए थे बच्ची को बच्चे को सब्सक्राइए करने कि कि मामला कहीं भी भी धब चाइते जी जी ये प्रयास किया जब हम लोगों को मालूम परा तो लड़की को लेकर खाने पहुंचे आने के बाद कल जो है बेला बेला उन्होंने चकप कराया सब कुछ कराया और आज के लिए जिला अस्पताल वेजा की क्या मेडिकल हो गया मेडिकल अभी हुआ नहीं है अभी यहा में फोन किया है यह आप लोग यहां थाने आ जाई है मैं अपनी गारी से चलता हूं और सेमों साथ से आदेश लेकर बच्चे का मेडिकल कराएंगे कि जी को पकड़ा गया है हमामने में बाप बेटे दोनों अंदर